हाय फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे चैनल Cooking India में। आज हम बनाएँगे बिल्कुल बाज़ार जैसी पाव भाजी घर पे ही ये हम तवा पाव भाजी बनाएँगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इसके लिए हमने गोभी, आलू और गाजर और शिमला मिर्च को कट कर लिया है। तो सारी चीज़ें हमने चार चार कट की हैं। अब इसमें हमने एक चमचा ऑयल ले लिया है कुकर में। ऑयल को अच्छे से गर्म कर लेंगे। एक चम्मच जीरा डाल लेंगे। जीरे को अच्छे से भून लें। आप तेल की जगह ऑयल भी यूज, बटर भी यूज कर सकते हैं। प्याज ले लेंगे एक। प्याज को हम बारीक बारीक कट कर लेंगे। तो ये दो प्याज हमने ली हैं और तीन से चार टमाटर लिए हैं कट करके। तो प्याज को अच्छे से हम फ्राई कर लेंगे दो से तीन मिनट के लिए। तो देखिए प्याज को हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है और इसे एक से दो मिनट के लिए हमने अच्छे से भून लिया है प्याज को। हमें प्याज को ज़्यादा भूनना नहीं है, सिर्फ एक से दो मिनट के लिए ही भूनना है। तो अब इसमें हम टमाटर को ऐड कर देंगे, जो हमने तीन से चार टमाटर कट किए हैं। अब इसमें हमने तीन हरी मिर्ची ले ली है और इसको अच्छे से ढक देंगे दो से तीन मिनट के लिए और इन्हें अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए टमाटर हमारे सॉफ्ट हो चुके हैं। अब इसमें एक चम्मच लाल मिर्ची पाउडर ले लेंगे, इसको भी अच्छे से मिक्स कर दें। और दो से तीन चम्मच हमने इसमें pav bhaji masala ले लिया है। मसाले को अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब जो सब्ज़ी हमने कट की हैं उन्हें सब ऐड कर लेंगे सारे इनको। ये आलू हैं और गोभी और गाजर और शिमला मिर्च हमने ली हैं कट करके सारी, और दो चकुंदर ले लिए हैं। चकुंदर से बहुत अच्छा कलर आता है। और एक चम एक हमने कटोरी मटर ली है। तो इन्हें अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। देखिए सारी सब्ज़ी हमारी मिक्स हो चुकी हैं। अब इसमें एक कटोरी हम पानी डाल देंगे। तो देखिए ये हमने एक से दो, दो से तीन कटोरी पानी डाल दिया है और इसे अच्छे से मिक्स कर दिया है। तो टोटल हमने इसमें चार कटोरी पानी लिया है। अब एक हम कढ़ाई ले लेंगे। इसमें हमने दो चमचा ऑयल लिया है और दो से तीन चम्मच बटर लिया है। आप चाहें तो सारा बटर भी ले सकते हैं। तो बटर को हमने अच्छे से गर्म कर लिया है और इसमें हमने एक चम्मच जीरा डाल लिया है। जीरे को हम अच्छे से भून लेंगे। तो अब हमने जो एक बारीक प्याज कट करके ली है उसे अच्छे से डाल लेंगे। प्याज को अच्छे से भून लेंगे दो से तीन मिनट के लिए। तो देखिए प्याज हमारे अच्छे से भुन चुकी हैं। इसे हम एक मिनट के लिए और भूनेंगे।
तो इसे चलाते रहें अच्छे से। और अब इसमें हम दो टमाटर कट करके डाल लेंगे। तो इसमें हमने दो टमाटर कट करके डाल लिए हैं, इन्हें भी अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। तो देखिए, अब इसमें हम एक चम्मच नमक डाल देंगे, एक से दो चम्मच। तो नमक को भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। नमक डालने से क्या हमारे टमाटर अच्छे से गल जाएँगे। तो देखिए, इसे हमने अच्छे से मिक्स कर दिया है। दो से तीन मिनट के लिए ढक के रख देंगे। जब तक हम चेक कर लेंगे कि हमारी सब्जियाँ गली हैं या नहीं। तो देखिए, सब्ज़ी हमारी अच्छे से गल चुकी हैं सारी और अब चेक कर लेंगे एक बार। तो देखिए, सारी सब्ज़ी हमारी अच्छे से गल चुकी हैं। इन्हें हम अच्छे से मैश कर लेंगे सारी चीज़ों को। इन्हें अच्छे से मैश कर लें और इसका एक बारीक पेस्ट बना लें। तो देखिए, टमाटर हमारे अच्छे से गल चुके हैं। इन्हें अच्छे से टमाटरों को भी अच्छे से मैश कर लें। देखिए, टमाटर हमारे अच्छे से मैश हो चुके हैं। कितने अच्छे से टमाटर हमारे मैश हुए हैं। अब हम इसमें शिमला मिर्च डाल देंगे। ये हमने दो शिमला मिर्च कट करके ली हैं। तो अच्छे से मिक्स कर देंगे शिमला मिर्च को। शिमला मिर्च को हमें ज़्यादा नहीं भूनना है, वरना शिमला मिर्च हमारी गल जाएँगी। अब इसमें हाफ़ कप हम मटर ले लेंगे। तो मटर को भी अच्छे से मिक्स कर लें। अब इसे एक से दो मिनट के लिए ढककर रखते हैं ताकि सारी चीज़ें हमारी अच्छे से सॉफ्ट हो जाएँ। तो इन्हें हमें ज़्यादा सॉफ्ट नहीं करना है। तो देखिए सारी चीज़ें हमारे अच्छे से सॉफ्ट हो चुकी हैं। अब इसमें हम मसाले डाल लेंगे अच्छे से। एक चम्मच हमने इसमें लाल मिर्ची पाउडर लिया है, एक चम्मच धनिया पाउडर और एक चम्मच गरम मसाला पाउडर, एक चम्मच हल्दी पाउडर और इसमें हमने एक चम्मच चाट मसाला लिया है और एक चम्मच हमने इसमें गरम मसाला और लिया है और तीन से चार चम्मच हमने इसमें pav bhaji masala ले लिया है। इन्हें अच्छे से मिक्स कर देंगे और एक चम्मच हमने इसमें कलर ले लिया है और दो चम्मच हमने इसमें पानी डाला है। तो इन्हें अच्छे से मिक्स कर दें। तो देखिए कितना अच्छा कलर आया है हमारा। तो इसमें हमने कलर का यूज थोड़ा ही करा है, ज़्यादा नहीं किया है, क्योंकि हमने पहले चकुंदर का भी यूज किया है। तो इन अब हमने जो भी सब्जियाँ मैश की हैं उन्हें हम कढ़ाई में डाल लेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो देखिए सारी सब्जियों को अच्छे से मिक्स कर दें।
तो देखिए कितने अच्छा कलर आया हमारे पाव भाजी में। तो भाजी हमारी रेडी हो चुकी है। बस हमें इसे अच्छे से मिक्स करना है और पाँच मिनट के लिए इसे हम बॉयल होने देंगे ताकि भाजी हमारी अच्छे से उबल जाए। तो देखिए भाजी हमारी अच्छे से उबल चुकी है। अब इसमें हम धनिया डाल लेंगे। तो देखिए इसमें हमने धनिया डाल लिया है, इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे धनिए को। तो धनिया हमने अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब इसमें हम एक से दो चम्मच बटर ले लेंगे। बटर को अच्छे से मिक्स कर दें। तो देखिए बटर हमारा अच्छे से मिक्स हो चुका है और भाजी भी हमारी रेडी हो चुकी है। उस भाजी में हमारा उबाल आ चुका है। तो भाजी हमारी रेडी हो चुकी है। तो इसे अच्छे से चला लें। जब तक हम प्याज के लच्छे बना लेते हैं, जो कि रेस्टोरेंट में मिलते हैं, जहाँ भी हम भाजी खाते हैं, पाव भाजी तो वहाँ पे भी मिलते हैं। तो इसके लिए हमने एक प्याज ले ली है, उसे गोल गोल कट कर लिया है और इसके सारे प्याज के हम लच्छे अलग अलग कर लेंगे। देखिए सारे लच्छे हमने अलग अलग कर लिए हैं, निकाल लिए हैं। और अब इसमें हम ठंडा पानी डाल देंगे और इसे पंद्रह मिनट के लिए रख देंगे। देखिए पंद्रह मिनट हो चुकी हैं और इसे हम निकाल लेंगे पानी से बाहर। देखिए सारे प्याज को हमने निकाल लिया है। तो अब इसे, इसमें हम मसाले मिक्स कर लेंगे। इसमें हमने आधा नींबू ले लिया है। नींबू को अच्छे से निचोड़ लें। और अब इसमें एक चुटकी हमने लाल मिर्ची पाउडर लिया है, एक चुटकी नमक लिया है, एक चुटकी धनिया पाउडर लिया है और इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लें। तो देखिए प्याज हमारी रेडी हो चुकी हैं। अब हम पाव रेडी कर लेते हैं। प्याज तो हमने एक पाव ले लिया है, इसको हमने बीच में से कट कर दिया है। तो इसे हमें जॉइंट को कट नहीं करना है। अब हमने एक पैन ले लिया है, पैन में एक चम्मच हम बटर डाल लेंगे और बटर को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। गैस को हमें तेज़ नहीं रखना है। तो देखिए बटर हमारा अच्छे से गर्म हो चुका है। इसमें एक चम्मच हम भाजी डाल देंगे और थोड़ा सा धनिया डाल लेंगे हरा और इसे अच्छे से चला देंगे। और अब इसमें हम पाव ले लेंगे, पाव को रख देंगे और पाव को अच्छे से सेक लेंगे। तो हम भाजी डाल के पाव को सेक रहे हैं, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है पाव में। अगर आप भाजी डाल के नहीं सेकना चाहते तो आप बटर में भी, खाली बटर में भी सेक सकते हैं।
तो हमने Bhaji डाल के इसलिए सेका है क्योंकि हम बिल्कुल बाज़ार जैसी पाव भाजी बना रहे हैं तो टेस्ट भी बिल्कुल वैसा ही आएगा जैसा कि बाहर हम, बाहर मिलता है। तो इसे हम निकाल लेंगे। Pav हमारा सिक चुका है। तो अब हम देखिए भाजी भी हमारी रेडी हो चुकी है। अब हम भाजी सर्व कर लेंगे एक प्लेट में। तो देखिए हमने ये भाजी ले ली है और एक पाव ले लिया। अब हम इसमें प्याज रख लेंगे जो हमने प्याज के लच्छे बनाए हैं। तो देखिए पाव भाजी हमारी कितनी अच्छे से बन के रेडी हुई है। तो अब इसमें हम एक चम्मच बटर डाल लेंगे। तो देखिए भाजी हम, पाव भाजी हमारी रेडी हो चुकी है और पाव भाजी में हमारा कितना अच्छा कलर आया है। आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट्स करें, शेयर।